जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्ते। आप देख रहे हैं Samadhanstudy और Samadhanstudy में आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। तो गाइस, आप सभी विद्यार्थियों के लिए यह महत्वपूर्ण सेशन है। हमारी जो है फिजिक्स की क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके लिए। क्लास नंबर कौन सी है? सत्रह है, जो मैं आपका तरंग प्रकाशिकी वाला पार्ट का आपका पार्ट टू आज कंप्लीट करवाने वाला। आपको सारे क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर से रिलेटेड होने वाले हैं। आपका NEET, PNST, PAT, DAHET सारे जो भी एग्ज़ाम है मेडिकल के, CHO वगैरह, उन सभी के लिए महत्वपूर्ण सेशन है। अगर आप लोग फर्स्ट टाइम हमारी क्लास में आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और हमारे साथ अंतिम तक बने रहना है, ठीक है। अगर आपको सफलता लेना है, सिलेक्शन लेना है तो लाइव क्लासेस में आना पड़ेगा और लाइव क्लासेस को ज्वाइन करना पड़ेगा और जो है बेहतरीन तरीके से इसे क्या करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। तो चलिएगा आज का पहला क्वेश्चन ही स्टार्ट करते हैं। क्या है पहला क्वेश्चन, देखिएगा आपके स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन आ चुका है। क्या बोला है क्वेश्चन में, समझते हैं पहले। कैमरे का कौन सा भाग मानव नेत्र के दृष्टिपटल मतलब रेटिना को सदृश करता है? लेंस, फिल्म या फिर आपका द्वारक या फिर आपका शटर। तो करेक्ट आंसर की बात कर लूँ इसके, तो आपका फिल्म अगर आंसर आया है तो बिल्कुल सही होगा। ओके, ठीक है। अंतिम में आपके मार्क्स जरूर कमेंट्स करना है मुझे कि आपने कितने मार्क्स को गेन किया और आपके कितने मार्क्स आते हैं। देखिएगा कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी इससे रिलेटेड कि कैम, कैमरे का फिल्म, आपका फिल्म मानव नेत्र के रेटिना का दृश्य है, क्योंकि रेटिना का प्रतिबिंब बनता है। रेटिना पर क्या बनता है, प्रतिबिंब बनता है। उसी प्रकार फिल्म जो है आपका रोल पर भी प्रतिबिंब बनता है। ओके, रेटिना पर उल्टा और वास्तविक वो छोटा प्रतिबिंब दिखता है। क्या हुआ, जो रेटिना पर क्या बनता है, आपका प्रतिबिंब बनता है। यह क्या बनता है, उल्टा एवं वास्तविक बनता है। यह आपको ध्यान रखना है। और देखिएगा रेटिना पर बना प्रतिबिंब को प्रकाश तंत्रिकाएं क्या करती है, मस्तिष्क तक ले जाती है, जिसे हम लोग देखने की क्या करते हैं, अनुभूति करते हैं। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से ध्यान रखना है। चलिए चलते हैं आगे, अगले क्वेश्चन को सॉल्यूशन करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर कि जब कोई व्यक्ति बाहर तेज प्रकाश से एक अंधेरे कमरे में प्रवेश करता है तो कुछ देर तक वह स्पष्ट देख पाने में क्या होता है, समर्थन नहीं होता है। इसका कारण क्या है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है आपके लिए, नेत्र का शीघ्र ही स्थिति अनुरूप, आ, समझित नहीं कर पाना, क्षण भर के लिए दृष्टिपटल का संवेदनशीलता को जाना, या फिर परितारिका द्वारा पुतली को क्या करता, तुरंत न फैलाना, या फिर लेंस व दृश्य पटल के अंतर, अंतराल को क्या करना, समझित होने में देरी। करेक्ट आंसर की बात कर लूँ मैं, अगर आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी तो आपने करेक्ट किया है।
ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर था। चलिए इसके रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी है, ध्यान दीजिएगा कि तेज प्रकाश में पुतली सिकुड़ जाता है तथा कम प्रकाश को नेत्र में प्रवेश करने प्रवेश करने देते हैं तथा कम प्रकाश के आपका कम प्रकाश के फैल जाता मतलब फैल जाता है तथा उसे अधिक प्रकाश का क्या करता है, नेत्र में क्या करता है, प्रवेश करता है। आइरिस नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश का क्या होता है गाइस, आपका मात्रक नियंत्रित करता है, यह आपको ध्यान रखना है। चलिए नेत्र का नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या है आपका कि नेत्र का समायोजन नेत्र की पुतली के मापन में परिवर्तित करता है, परिवर्तन से होता है, परितालिका के संकुचन से होता है, या फिर आपका रोमाक पेशियों के द्वारा होता है, या फिर आपका दृष्टिपटल की अग्रगामी गति से होता है। तो नेत्र का समायोजन की बात किया इसने, देखिएगा करेक्ट आंसर की बात कर ले तो ऑप्शन नंबर आपका सी से होगा। क्या होगा, रोमाक पेशियों के द्वारा इसका करेक्ट आंसर होगा, रोमाक पेशियों के द्वारा ये सही होता है। देखिएगा यहाँ आप लोग ध्यान दीजिएगा कि यह वस्तु के दूरी की आ, यह वस्तु के दूरी के अनुसार लेंस को फोकस दूरी को बढ़ाने या घटाने का क्या करता है, कार्य करता है। चलिए आगे चलते हैं। यह ध्यान रखना है आपको कि आपका सिलियारी मांसपेशियां नेत्र लेंस को क्या करती है, सिकुड़ कर फोकस दूरी को क्या करती है, बढ़ा देती है। क्या करती है यह? यह फोकस दूरी को बढ़ा देती है, यह आपको ध्यान रखना है। चलिए और सिलिय, सिलियारी मांसपेशियां नेत्र लेंस को क्या करती है, फैलाकर फोकस दूरी को क्या कर देती है, घटा देती है। तो यह आपको कंसेप्ट ध्यान रखना है। चलिएगा चलते हैं आगे। अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है इन्होंने, क्या पूछ रखा है कि देखिए कि आपका वृद्धावस्था में लिखने व पढ़ने हेतु चश्मा लगाना पड़ता है, क्यों? नेत्र लेंस कमज़ोर हो जाते हैं, नेत्र की समायोजन क्षमता में कमी आ जाती है, नेत्र गोलक कुछ छोटा हो जाता है, या फिर आपका नेत्र के लेंसों की आवर्धन क्षमता क्या होती है, कम आ जाती है। तो आपका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होने वाला है।
ठीक है, क्या होगा आपका कि नेत्र की समायोजन क्षमता में कमी आ जाती है। ओके, चलिए इसके कुछ कंसेप्ट है, ध्यान दीजिएगा कि ये देखिए कि इस दोष में व्यक्ति द्विफोकसी लेंस का प्रयोग करता है, जिसमें अवतल लेंस ऊपर तथा उत्तल लेंस नीचे की ओर होता है। अवतल और उत्तल के बारे में मैंने आपको बता रखा है। दो ऊ के उच्चारण दो उत्तल लेंस में दूर की वस्तु देखते हैं, क्योंकि यहाँ उत्तल लेंस में ऊ का उच्चारण निकलता है। उसी प्रकार से पास की वस्तु देखने के लिए अवतल लेंस का हम लोग क्या करते हैं, यूज करते हैं। चलेगा, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या बोल रखा है, यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आकाश की आपका नीलिमा का कारण क्या है। उसका वास्तविक नीला वर्ण हो ही है। पृथ्वी के वायुमंडल द्वारा अन्य वर्णों की अपेक्षा नीले वर्ण का अधिक प्रकीर्णन होना, सभी वर्णों के व्यक्तिकरण से उत्पन्न नीला वर्ण, या फिर आपका श्वेत प्रकाश में नीला घटक अधिक प्रबल होता है। देखेगा तो अगर आप सभी का ऑप्शन नंबर बी आया है तो आपका करेक्ट आंसर होने वाला है कि पृथ्वी के वायुमंडल द्वारा अन्य वर्णों की अपेक्षा नीले वर्ण का क्या होता है, अधिक प्रकीर्णन होता है। ऑप्शन नंबर क्या बी आपका करेक्ट आंसर है। चलेगा, देखिएगा यहाँ पर एक और कंसेप्ट ध्यान रखना है आपको कि बैंगनी रंग के प्रकाश का वर्णक सबसे अधिक और लाल रंग का सबसे कम होता है। ओके, चलिए चलते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं कि आपका अंतरिक्ष यात्री को बाह्य अंतरिक्ष श्वेत प्रतीत होता है या फिर आपका श्याम प्रतीत होता है, गहरा नीला प्रतीत होता है या फिर आपका सिंदूरी प्रतीत होता है। करेक्ट आंसर देख लेते हैं हम लोग कि क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। तो अगर आपने ऑप्शन नंबर बी चूज़ किया है तो आपका करेक्ट आंसर होने वाला है श्वेत श्याम प्रतीत होता है। ठीक है, कैसा होगा आपका श्याम प्रतीत होगा। यह मतलब श्याम मतलब क्या होता है, श्याम मतलब काला होता है। तो आप लोग कंफ्यूज मत होइए कि सर आपने श्याम बताया था बट आंसर तो काला है। श्याम और काला दोनों ही एक होता है, बस लैंग्वेज का थोड़ा डिफरेंट है। चलिए देखिएगा, ध्यान दीजिएगा कि किसी भी खगोलीय पिंड के बाह्य अंतरिक्ष का वह भाग जो उस पिंड के सतह से दिखाई देता है वही क्या होता है, स्काई होता है। यह आपको ध्यान रखना है। और एक कंसेप्ट ध्यान रखना है, यदि सॉरी गाइस, दिन के प्रकाश में पृथ्वी का आकाश गहरे नीले की तरह जैसा प्रतीत होता है जो हवा के कणों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन के फलस्वरूप होता है। तो अगर आपसे पूछ लेगा कि आपको नीला दिखाई देता है तो यह प्रकीर्णन के कारण ऐसा होता है। जबकि रात्रि में हम धरती का आकाश।
धरती का आकाश तारे से भा मतलब भरा हुआ काले रंग का दिखाई देता है, यह भी आपको ध्यान रखना है। तो सारे कंसेप्ट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यह क्लास ही आपके लिए बहुत बहुत और बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस। आप लोग इसे पूरा पूरा जरूर देखिएगा कि बाह्य अंतरिक्ष में स्थित अंतरिक्ष यात्री दिन के समय तारे नहीं देख पाता, तारों की बिल्कुल तारों को बिल्कुल नहीं देख पाता। दिन के समय सूर्य की विपरीत दिशा में तारे को देख लेता देख पाता है। और उपयुक्त फोर में दिया हुआ है कि सभी दिशाओं में दिन के समय तारे देख पाता है। देखिएगा करेक्ट आंसर की बात कर ले तो ऑप्शन नंबर आपका डी इसका करेक्ट आंसर होने वाला है। क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है कि सभी दिशाओं में दिन के समय तारे देख पाता है। ऑप्शन नंबर क्या होगा? डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलेगा, यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, यह अभी कंसेप्ट बताया मैंने कि बाह्य अंतरिक्ष में प्रकीर्णन के अभाव के कारण आकाश काला दिखाई देता है। कैसा दिखाई देता है? आकाश काला दिखाई देता है और तारे का टिमटिमाना प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है। किसके कारण होता है? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है, यह आपको ध्यान रखना है। चलिएगा देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, इसे देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रखा है कि आपका सूर्यास्त के पूर्व सूर्य गहरा ना आपका नारंगी लाल या फिर आपका आभायुक्त प्रतीत होता है, क्यों होता है? देखा, दिन के अंत में सूर्य अति तप्त होता है, सांध संध्या में सूर्य में हीमोग्लोबिन हीलियम की मात्रा में वृद्धि होती है। सूर्य केवल नारंगी लाल वर्ण का प्रकाश उत्सर्जित करता है। सूर्य के प्रकाश को अधिक मोटे वायुमंडल में गमन करना पड़ता है, जिसे अन्य वर्णन प्रकीर्ण प्रकीर्णित हो जाते हैं और पृथ्वी तक क्या होता है, नहीं पहुंच पाता है। देखिएगा क्या सभी ही सभी ऑप्शन नंबर डी कर रहे हैं क्या? अगर आपका ऑप्शन नंबर डी आ रहा है तो आपका बिल्कुल करेक्ट है और बिल्कुल करेक्ट है इसका ऑप्शन नंबर डी। और दूसरा इसे कंसेप्ट आपको याद रखना है कि लाल रंग के प्रकाश का तरंग दैर्ध्य अधिक होता है, जिसके कारण प्रकीर्णन नहीं होता है तथा यह दूर तक क्या होता है, गमन करता है। क्या होता है यह? यह दूर तक गमन करता है, यह आपको ध्यान रखना है।
चलेगा, चलते हैं आगे। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा है कि साबुन के बुलबुले को श्वेत वर्ण प्रकाश में देखने पर उसमें अनेक रंग दिखाई पड़ते हैं, ऐसा पतली फिल्म द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है। बुलबुलों द्वारा प्रकीर्णन परिवर्तन प्रकाश के व्यतिकरण के कारण होता है, प्रकाश के वर्ण परिक्षेपण के कारण होता है, या फिर आपका साबुन के घोल की आपका वर्ण विश्लेषणताओं के कारण ऐसा होता है। चलिएगा देखिए करेक्ट आंसर की बात कर लूँ मैं, आपका correct answer option number B होने वाला है। अगर आपका बी आया तो बुलबुलों द्वारा परिवर्तित प्रकाश के व्यतिकरण के कारण ऐसा होता है, आपको यह ध्यान रखना है। चलिएगा आगे चलते हैं। ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए गाइस, ये फैक्ट तो बहुत और बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे चलते हैं। देखिएगा कि वस्तुओं की त्रिआयामी प्रतिबिंबों के अभिलेखन की तकनीक आपको बताना है। श्रव्यता आलेखन कहलाती है, आपका कोश क्रमानुलेखन कहलाती है, होलोग्राफी कहलाती है, या फिर ऑप्शन नंबर डी फोटोग्राफी कहलाती है। देखिएगा क्या आंसर इसका होने वाला है, क्या आंसर इसका होने वाला है। तो करेक्ट आंसर की बात कर लूँ मैं, करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होगा। देखिए प्रकाश सभी तल में क्या होता है, संचित न होकर किसी खास तल में संचित होता है, ऐसा प्रकाश ध्रुवित प्रकाश कहलाता है। एवं इस घटना को आपका ध्रुवण कहलाती है। ये घटना क्या कहलाती है आपका, ध्रुवण कहलाती है। आगे चलते हैं, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि एक स्थान से दूसरे तक तरंग के गमन में पदार्थ का अभिगमन होता है, ऊर्जा का अभिगमन होता है, द्रव्यमान का अभिगमन होता है, किसी का भी अभिगमन नहीं होता है। इसके राइट आंसर की बात कर लूँ मैं, आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा कि सूर्य का अभिगमन होता है। ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट है और B B B is a right answer. चलिए आगे चलते हैं कि तरंग का अर्थ होता है लहर। तरंग का अर्थ क्या होता है? तरंग का अर्थ होता है लहर, यह आपको ध्यान रखना है। चलिए भौतिकी में तरंग का अभिप्राय अधिक व्यापक होता है, जहाँ यह क्या होता है, कई प्रकार के कंपन या दोलन को क्या करते हैं, व्यक्त करते हैं। चलिए सारे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखिएगा, ये तो बहुत शानदार क्वेश्चन है। क्या है क्वेश्चन, पढ़ते हैं पहले तो देखिएगा।
प-, परिदर्शी में होने वाले प्रकाश की परिघटना परावर्तन है, प्रकीर्णन है, आवर्त आपका अपवर्तन या फिर आपका वितरण। मतलब कोई भी यहाँ पर दो सही है या फिर आपका तीनों सही है। यहाँ पर बात कर लूँ मैं, इसका परावर्तन करेक्ट है और आपका अपवर्तन करेक्ट है, दोनों आपका करेक्ट है। तो ऐसा ऑप्शन ओनली और ओनली ऑप्शन नंबर बी के साथ है, तो आपका बी इसका करेक्ट आंसर होने वाला है। प्रकाश की किरणें का किसी माध्यम में बिखराव की घटना को प्रकीर्णन कहा जाता है। ठीक है, वह बिखर रही है मतलब वह क्या हो रहा है, आपका प्रकीर्णन हो रहा है। चलिए चलते हैं आगे, देखिएगा अगले क्वेश्चन की बात कर लूँ मैं, क्या है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। डॉक्टरों द्वारा रोगी व्यक्ति के पेट को क्या करता है, आंतरिक परीक्षा हेतु प्रयुक्त एंडोस्कोप प्रकाश के परावर्तन पर निर्भर करता है, प्रकीर्णन पर निर्भर करता है, अपवर्तन पर निर्भर करता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर, परावर्तन पर क्या करता है, निर्भर करता है। तो गाइज इसका राइट आंसर पुनः ऑप्शन नंबर डी आ चुका है कि आपका पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर क्या करता है, निर्भर करता है। यही आपका सही आंसर है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या होता है, इसके एग्जाम्पल आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए, प्रकाश जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करता है तो यह अभिलंब से दूर जाता है। यदि सघन माध्यम में आपतन कोण का मान बढ़ता जाए तो अपवर्तन कोण का मान भी बढ़ता जाता है। यदि निश्चित आपतन कोण ऐसा प्राप्त होगा जिसके लिए परावर्तन कोण का मान 90 डिग्री होता है तो इस अप, इस आपतन कोण को क्रांति कोण कहते हैं और इस प्रकार प्रकाश के वर्णों के उसी माध्यम में वापस लौट जाने की घटना को पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। और यह मृग मरीचिका, जो आप रेगिस्तान में जाएंगे और आपको ऐसा लगेगा कि सामने पानी आपको प्रतीत हो रहा है, बट वहाँ पर आगे जाके देखेंगे तो आपको पुनः पानी बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। तो यही होता है आपका पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। चलिएगा आगे चलते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रखा है इन्होंने कि मानव नेत्र का वह भाग जो फोटोग्राफी कैमरे के द्वारक के समान कार्य करता है, परितालिका कहलाता है, लेंस कहलाता है, या फिर आपका तारा कहलाता है, या फिर आपका रोमाभ पेशिया कहलाता है।
चलिएगा करेक्ट आंसर देख ले क्या, इसके करेक्ट आंसर की बात कर लूँ मैं। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है आपका, पुतली कहलाता है। क्या कहलाता है आपका? पुतली कहलाता है, तारा कहलाता है। इसका कुछ कंसेप्ट ध्यान रखिएगा कि पुतली मतलब आयरिस, पुतली आयरिस में एक छोटा सा छिद्र होता है जिसके द्वारा प्रकाश नेत्र में प्रवेश करता है, क्योंकि यह सभी प्रकाश को अवशोषित कर लेता है, इसलिए इसका कारण क्या होता है, इसका सॉरी इसका रंग जो होता है आपका ब्लैक होता है। ओके, चलिएगा आगे चलते हैं। आयरिस के रंग के आधार पर नेत्र का रंग होता है, किसी के नेत्र भूरी होती है, किसी के टोटल ब्लैक और किसी की तो और भी डिफरेंट कलर की भी होती है। देखिएगा आगे चलते हैं। देखिएगा नेक्स्ट क्या पूछा आपसे कि फोटोग्राफी कैमरे की एफ संख्या द्वारक के व्यास को दर्शाती है, द्वारक व्यास को विलोम को दर्शाती है, लेंस की फोकस दूरी व द्वारक के व्यास के अनुपात को दर्शाती है, या फिर आपका ले, आपका लेंस की फोकस दूरी व द्वारक के व्यास के गुणनफल को दर्शाती है। Correct answer guys option number आपका सी होने वाला है। क्या होगा ऑप्शन, अगर आपने सी प्रयास किया है तो आपका सही होगा कि आपका फो, आपका फोटोग्राफी कैमरे की एफ संख्या लेंस की फोकस दूरी व द्वारक के व्यास के अनुपात को क्या करती है, दर्शाती है। चलिए ये आपको ध्यान रखना है। चलेगा अब चलते हैं व्यापार विज्ञान कला मनोरंजन के क्षेत्र में छाया चित्रकारी में बहुत से उपयोग होते हैं। क्या होते हैं? बहुत सारे यूज होते हैं इसके। देखिएगा प्रकाश विद्युत सेल, प्रकाश विद्युत सेल विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ऊष्मा ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है, प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। देखिएगा इसके करेक्ट आंसर की बात करूँ मैं, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। ऑप्शन नंबर क्या है आपका, डी करेक्ट आंसर होगा। चलेगा आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखिए आग की पुतली की आग की पुतली, ये क्वेश्चन देखिएगा थोड़ा बड़ा है। कम दूरी की दृश्य के लिए स्वतः समायोजित हो जाती है, वर्ण अनुसार स्वतः समायोजित हो जाता है, प्रकाश की मात्रा अनुसार स्वतः समायोजित हो जाता है, या फिर आपका वस्तु के आकार के अनुसार स्वतः समायोजित हो जाती है।
करेक्ट आंसर की बात कर लूँ मैं, ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट आंसर है कि प्रकाश की मात्रा मतलब तीव्रता अनुसार स्वतः ही समायोजित हो जाती है। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर है, यह आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और ये सारे कंसेप्ट जैसे कि वह आयरिस के एक छोटा सा छिद्र होता है जिसके द्वारा प्रकाश नेत्र में प्रवेश करता है, क्योंकि यह सभी प्रकाश को क्या करता है, अवशोषित करता है। ये सारे कंसेप्ट आपको लर्न करना है और लर्न करना है। तो ये आपकी महत्वपूर्ण क्लास थी गाइस, और आशा करता हूँ आप क्लास को देखेंगे, क्लास को शेयर करेंगे। अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। चलिए मिलते हैं हम लोग मॉर्निंग सेशन में, जो मॉर्निंग सेशन छः बजे से स्टार्ट होता है हमारा। कहाँ स्टार्ट होता है तो समाधान स्टडी यूट्यूब चैनल आपके लिए हर समय खड़ा है। आपको जहाँ पर भी ज़रूरत होगी गाइस, इंस्टाग्राम आईडी नोट कर लीजिए आप लोग, Samadhanstudy, तो इस पर आपका सभी समस्याओं का समाधान मिलेगा। इसलिए इस चैनल, इस ग्रुप का नाम इस Samadhanstudy रखा गया है। तो चलिएगा, जय हिंद, नमस्ते।